हाई सब्वाइवर्स शायद आपको पता हो कि हमारे हीरो नाकाम हो चुके हैं और अब दुश्मन शहर पर कबजा जमाने लगे हैं लोगों के साथ मिलकर आपको resources manage करने होंगे अपनी पकड मजबूत करनी होगी और frontline को supply पहुँचानी होगी ताकि आप खुद को दुश्मनों से बचा सकें ऐसा करने के लिए lobby में new age icon पर click करें और city में पहुँच जाए इसके बाद command center में supply runs को ठीक से देखकर पता लगाएं कि आपको क्या करना है शुरुवाती stage में हर supply runs को अलग-अलग तरह के और अलग-अलग मात्रा में raw resources की जरुरत पड़ेगी जिन्हें तीन तरीकों से हासल किया जा सकता है पहला तरीका हर तरह का raw resource उनसे जुड़ी चार फैक्ट्रियों में पहले से तैर time period के अंदर एकठा किया जा सकता है आप अपने दोस्तों के पास जा कर भी उनके city से raw resources उठा सकते हैं आखरी तरीका है चार फैक्ट्रियों में मौजूद raw resources को fuel shards के बदले में लिया जाए आप daily mission, daily login challenge और regular in-game activities से fuel shards हासल कर सकते हैं सप्लाइ रंस पूरा होने पर आपको तीन खास चीज़ें मिलेंगी contribution points, new age tokens और concrete contribution points दिखाते हैं आपकी city management skills तो दिखाए अपने दोस्तों को कि आप कितने अच्छे planner हैं new age tokens के बदले city store से item लिये जा सकते हैं store से आप करीब आते दुश्मनों से लड़ने के लिए weapon और protective gear खरीच सकते हैं concrete, town hall को level up करने के लिए इस्तमाल होती है जिसके बाद processing plan की production capability unlock हो जाती है इसकी मदद से आप चार फैक्टरियों की production capacity भी बढ़ा सकते हैं समय बीटने के साथ supply run से जुड़ी दिक्कतें बढ़ती जाएंगी इसके लिए ज्यादा raw resources की जरूरत होगी और साथ ही processing plan से ज्यादा processed materials की भी जरूरत होगी कम शब्दों में दुश्मन से लड़ने के लिए manpower और resources का साथधानी से इस्तमाल करें ताकि आप को जरूरत के हिसाब से हत्यार और protective gear मिलें